Hello to all, आप लोगों का स्वागत है मेरे चैनल Dream Tech पे। तो आज के इस वीडियो में आप लोगों को एक बहुत ही काम की ऐप के बारे में बताने वाला हूं। देखिए, अगर आपका मोबाइल कहीं खो जाता है या कोई चुरा लेता है तो इस ऐप के थ्रू आप अपने मोबाइल का लोकेशन पता कर सकते हैं। ठीक है, सिर्फ लोकेशन ही पता नहीं कर सकते हैं, आप अपने मोबाइल को सिक्योर भी कर सकते हैं। आप सिक्योर में क्या-क्या कर सकते हैं आप अपने मोबाइल में, तो जो आपका मोबाइल खो गया है या जो मोबाइल आपका किसी ने चुरा लिया है तो उस मोबाइल पर आप एक साउंड भी प्ले कर सकते हैं। ठीक है, यानी रिंग भी कर सकते हैं अपने मोबाइल में। और तो और अपने मोबाइल का स्क्रीन को लॉक कर सकते हैं। आप जहां कहीं भी है वहीं से आपका जो मोबाइल किसी ने चुरा लिया है या जो खो गया है उसके स्क्रीन को आप लॉक कर सकते हैं और उस स्क्रीन पे, उस मोबाइल का स्क्रीन पे आप एक कॉल का ऑप्शन उनको दिखेगा, जिसके पास भी आपका मोबाइल है। ठीक है, वो उस वहाँ पे स्क्रीन में कॉल का ऑप्शन दिखेगा और आपका नंबर दिखेगा। ठीक है, तो यानी कि और मैसेज भी दिखेगा, जो मैसेज आप दिखाना चाहते हैं। ठीक है, तो अगर वो उस कॉल के बटन पे अगर वो टच करेंगे तो वो कॉल जो नंबर आपने दिया है उसी नंबर पे वो कॉल आ जाएगा। और अगर वो नंबर आपके पास है तो आपके पास वो कॉल आ जाएगा, आप उससे बात कर सकते हैं कि मेरा फ़ोन दे दीजिए। ठीक है, ऐसा कुछ कर सकते हैं, आप उससे बात कर सकते हैं। और तो और, ठीक है, आप अपने मोबाइल के सारे डाटा को कहीं से भी रख करके, है ना, आप जहाँ पर है वहीं से किसी मोबाइल से आप अपने मोबाइल के जो कि किसी ने चुरा लिया है या जो खो गया है उस मोबाइल के सारे डाटा को, सारे पर्सनल इंफॉर्मेशन को जो उस मोबाइल में है, सारा कुछ अपने आप जहाँ पर है वहीं से सारा कुछ इरेज कर सकते हैं, सारा डिलीट कर सकते हैं। तो ये बहुत एक काम का ऐप है। इस ऐप का नाम है Google find my device, जो कि गूगल कंपनी के द्वारा बनाया गया हुआ है। ठीक है, और ये बहुत ही काम का ऐप है, आप इससे ये सारा काम कर सकते हैं। तो चलिए ये सारा कुछ मैं आपको एक डेमो दिखाता हूँ अपने दो मोबाइल को लेकर के। ठीक है, तो चलिए वीडियो को आप लोग शुरू से अंत तक देखिए। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करके इसे शेयर कर दीजिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि मैं अपने चैनल पर इस तरह का टेक्निकल वीडियो डालता रहता हूं जिसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। तो चलिए मैं वीडियो को शुरू करता हूँ, सारा डेमो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो देख पा रहे हैं जैसे कि मेरे पास दो फ़ोन है। ठीक है, तो मान लीजिए ये फ़ोन जो है मेरा ये खो गया है, ठीक है, या फिर कोई चुरा लिया ये फ़ोन। ठीक है, तो इस फ़ोन से मैं सारा कुछ डेमो करके दिखाता हूँ। तो इस तरह आपको भी कोई एक दूसरा फ़ोन ले लेना है और उस फ़ोन पे क्या करना है, चलिए मैं डेमो दिखाता हूँ क्या करना है आपको। तो प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और प्ले स्टोर पे सर्च वाले जगह में आपको लिखना है गूगल, ठीक है, Find my device, ये लिख करके आपको सर्च करना, Google find F I N D find my device, ये लिख करके आपको सर्च कर देना है। तो जैसे आप लिख करके सर्च कीजिएगा, ये देखिए ये जो आइकन वाला है इसी को आपको इंस्टॉल करना है। और ये देखिए गूगल एलएलसी है, यानी ये गूगल कंपनी का है, ट्रस्टेड ऐप है, ठीक है। तो इसे आपको इंस्टॉल कर लेना है। यहाँ देखिए मेरा ओपन लिखा हुआ आ रहा है क्योंकि मैंने इसे ऑलरेडी इंस्टॉल करके रखा हुआ अपने मोबाइल में। तो आप जब फर्स्ट टाइम इंस्टॉल कीजिएगा तो यहाँ पे इंस्टॉल लिखा हुआ आएगा, तो उस इंस्टॉल पर टच करके आप इसे इंस्टॉल कर लीजिएगा। और इंस्टॉल करने के बाद इसके, इसका एक आइकन बन जाएगा आपके मोबाइल के होम स्क्रीन पे, तो वहाँ से आप इसे टच करके ओपन कर लीजिएगा। ये जैसे कि देख पा रहे हैं इसका आइकन यहाँ पे बन चुका है। इसे मैं टच करके यहाँ से ओपन करता हूँ, तो इस तरह से आपको भी टच करके ओपन कर लेना है। और यहाँ पे आइएगा साइन इन एज गेस्ट, ठीक है, इस पर आपको टच करना है। तो जैसे मैं इस पर टच करके दिखा रहा हूँ, ठीक है, और टच करने के बाद इसका इंटरफेस कुछ है इस तरह से आएगा। और यहाँ पे आपको देखिए ईमेल आईडी लिखना है, जो फ़ोन आपका खो गया है या किसी ने चुरा लिया। जैसे ये मेरा फ़ोन क्या है, ये मेरा फ़ोन खो गया है या किसी ने चुरा लिया है, तो इसका ईमेल आईडी, जो ईमेल आईडी इसमें यूज कर रहा हूँ कर रहा हूँ मैं, वो डालूंगा। तो इसी तरह आपका भी आपको क्या करना है, जो फ़ोन आपका खो गया या जो चुरा लिया है उसमें जो ईमेल आईडी यूज हो रहा है वो आपको डालना। तो चलिए मैं इसमें डाल देता हूँ अपना ईमेल आईडी, ठीक है। अब ईमेल आईडी डालने के बाद यहाँ पे नीचे देख पा रहे होंगे नेक्स्ट है, तो नेक्स्ट पे टच करना है, ठीक है। तो जैसे नेक्स्ट पे टच कीजिएगा, ये देखिए पासवर्ड का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पे पासवर्ड डालना है। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना पासवर्ड डाल रहा हूँ और पासवर्ड डालने के बाद आपको नेक्स्ट करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे नेक्स्ट करता हूँ। तो नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए allow find my device to access this device location, ये आ, मांगेगा, तो यहाँ पे अलाउ कर देना है, ठीक है। तो जैसे अलाउ कीजिएगा यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कनेक्ट, यहाँ पे देखिए सर्चिंग कर लिया यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे हो सकता है सर्चिंग में थोड़ा सा आपका टाइम भी लगेगा, लेकिन ये आ, मेरा मोबाइल क्या है, ये जो मोबाइल था नीचे वाला वो देखिए यहाँ पे सर्च कर दिया है, सब कुछ मॉडल नंबर वगैरह सारा कुछ दिखा देगा, बैटरी परसेंटेज कितना चार्ज रहेगा वो दिखा देगा, कौन सा सिम यूज कर रहे हैं वो सारा कुछ दिखा देगा। और देखिए यहाँ पे play sound and secure device and erase data का ऑप्शन सारा कुछ है। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देख पा रहे हैं जैसे कि लोकेशन यहाँ पे बता रहा है, ये लोकेशन है, ठीक है। तो ये लोकेशन क्या है, देखिए मेरा यहाँ पे लोकेशन बता दे रहा है क्या लोकेशन है। तो इस तरह से आपको यहाँ पे लोकेशन भी देखने को मिल जाएगा, सारा लोकेशन भी ये बता देता है, ठीक है, ठीक ना, ये सारा कुछ लोकेशन भी बता देगा, ठीक है। अब चलिए, अब इसमें देखिए प्ले साउंड है, ठीक है। तो प्ले साउंड अगर कीजिएगा तो इस पर टच जैसे कीजिएगा प्ले साउंड पे, तो उस मोबाइल में एक साउंड बजने लगेगा, जैसे कि आप लोग अभी सुन पा रहे होंगे, इसमें एक साउंड बज रहा है उस मोबाइल पे जो है ना। तो यहाँ से स्टॉप साउंड पे आप इसको रोक भी सकते हैं। तो जो आपका मोबाइल जहाँ कहीं भी है उसमें एक साउंड बजना शुरू हो जाएगा, ताकि अगला क्या हेजिटेट हो सकता है। फिर है सिक्योर डिवाइस। सिक्योर डिवाइस पर अगर टच कीजिएगा तो देखिए क्या होता है। सिक्योर डिवाइस पर टच कीजिएगा तो ऐसा स्क्रीन आएगा। यहाँ पे आप लॉक स्क्रीन मैसेज, यानी कि जो मोबाइल आपका है उस पर एक स्क्रीन भी, उस, उसके स्क्रीन पे एक मैसेज भी दिखा सकते हैं और यहाँ पे फ़ोन नंबर ऐड कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ डाल देता हूँ please please return my phone, return my phone ये लिख दिए, ठीक है। फ़ोन का स्पेलिंग गलत हो गया, एक मिनट, ये लिख दिए, ठीक है। और यहाँ पे हम नंबर डिस्प्ले कर देते हैं। मान लीजिए इस मोबाइल में हम चाहते हैं कि वो अगर कॉल बटन टच करे तो इसी मोबाइल में नंबर, अ, मतलब कॉल लग जाए, तो मैं नंबर डाल देता हूँ। मैंने नंबर डाल दिया है। अब यहाँ सिक्योर डिवाइस पर टच कर देता, कर देना है, तो ये सिक्योर डिवाइस हो गया। अब चलिए देखिए इस मोबाइल में, देखिए आप लोग देख पा रहे हैं इस मोबाइल में प्लीज़ रिटर्न माई फ़ोन लिखा हुआ है एंड कॉल ऑनर, और बाकी बात इसमें कुछ भी काम नहीं कर रहा। मैं स्क्रीन इसका टच कर रहा हूँ, ठीक है। पावर बटन वगैरह कुछ भी प्रेस करने से वही ऑफ होगा, लेकिन फिर से स्क्रीन कुछ नहीं हो रहा है, कुछ भी टच करने से बिल्कुल लॉक हो जाता है, यानी बिल्कुल डब्बा हो गया है। अब जैसे इस पर टच करेंगे कॉल बटन पर तो देखिए जो नंबर मैंने डाला था उस पर कॉल आ जाएगा, ठीक है। तो देख पा रहे हैं जैसे कि उसमें मैंने कॉल किया, ये देखिए कॉलिंग हो, हो रहा है और यहाँ पे देखिए इस नंबर पे कॉल आ गया है। और देखिए नेक्स्ट जो इसमें ऑप्शन है इरेज डिवाइस का, अगर इस इरेज डिवाइस पे आप टच कीजिएगा तो इस फ़ोन में, यानी जो आपका फ़ोन है जो कि खो गया है या किसी ने चुरा लिया है, तो उसमें जो भी डाटा आपका पर्सनल और जो भी डाटा है वो सारा क्या होगा, आप इरेज कर सकते हैं यहीं से। तो अगर यहाँ इरेज डिवाइस पर मैं करूँगा तो इस पर जो भी इंफॉर्मेशन वगैरह जो भी डाटा है वो सारा इरेज हो जाएगा। तो इस तरह से आप इस ऐप से अपने मोबाइल का लोकेशन जान सकते हैं और अपने मोबाइल को सिक्योर कर सकते हैं। तो इस वीडियो में यही सारा कुछ था। अगर आप लोगों को कोई क्वेश्चन है, कुछ क्वेरी है, तो आप लोग इस वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं इसका रिप्लाई जरूर करूंगा। तो इस वीडियो में यही सारा कुछ था, मिलते हैं फिर किसी और नेक्स्ट वीडियो में। तो thank you for watching this video, thank you.